हाला एवरिवन दिस चोदरी कश्ण कुमार ओन यूपीए से ट्रीम यूपीए से ट्रीम पर मैं पहारदिक श्वागत करता हूँ आज 11 नौमर की करन्ट अफेर्स की बात करते हैं चाथ चाथ मैं आपको बता दूँ कि आपने जैसा बोला था वीडियो से कोडिंग मैंने डिस सब्सक्राइब करें क्योंकि हम आपके लिए लेकर आते हैं देबस्ट करन्ट अफेर्स रोजाना हमेशा चले शुरू करते हैं आज के करन्ट अफेर्स आज है 11 नौम्बर 11 नौम्बर को सेलेबेट किया जाता रास्ट्री शिक्षा दिवस ठीक है तो इसके बारे में देख और इसके शिक्षामंत्रे के पतबर रहे थे इन्होगे काफे सारे कोलेज खोले थे और भारत का पहला साइन्स कोलेज था वह से बी निके देने और ने को बारत किसल है सेने कि तो यह राज्य है आंदरप्रदेश और यहां पर बtonic ह्ट खुलेगा उसका नाम होगा अमरावती उच्छिने राले जो भारत का 25 उच्छिने राले होगा अमरावती उच्छिने राले नेक्स्ट आंदरप्रदेश के किस जिले में तो यह जो जिला होगा अंदर प्रिदेश का वो होगा विजे नगरम विजे नगरम याद रखना काफ़ी इंपोर्टेंट है एस याई शोटकन चेंपेंशिप 2018 के स्किट इवेंट में किस बारतिय ने स्वर्ण पतक जीता तो यह है अंगद वीर्शिंग बाजवा अंतराश्टी वोक्सिंग संका नया अध्यक्ष गफूर रखिमोग गफूर रखिमोग तो यह काफ़ी इंपोर्टेंट क्यूशन है धार में रखना नेक्स्ट आगे जो क्यूशन से अपने वो बात कर लेते हैं सबसे पहले देखिए यह दो देश हैं एक है टर्की और दूसरा शवदी अरब काफी कंट्रोवर्स इनके बीच में रही एक पत्रकार को लेकर और उस पत्रकार का नामें जमाल खसोगी तो आप देखिए यहां पर जमाल खसोगी किस देश के पत्रकार थे जमाल खसोगी प काम करते थे जी सक बार के लिए उसक बार करना था वासिंग्टन पॉस्ट वासिंग्टन पॉस्ट अगबार के लिए काम करते थे कंट्रोवर्स इसलिए क्योंकि हाल ही में अब इनका जो शव है वो तेजाब में गलाकर नाले में बहाद या गया तो काफी दोनों देशों के भीच में खेचाथनाव चल रहा है फेस्बुक ने कौन सा वीडियो एप लॉज़ किया तो इस एप का नाम है लास हो लासू जिस परकार टिक-टॉक बगरा जो वीडियो वीडियो एप हैं उसी प्रकार से ये छोटे वीडियो बनाने के लिए फेस्बुक ने लॉंच किया है लोक्स बागी पर्थम मैला मास अचीव कौन बनी तो ये हैं सनेलता स्रीवास्तो ये चर्चा में इसलिए क्यों किनका कारी काल होगो एक वरस के लिए और बढ़ा दिया क्या है तो ये अई रखना है नेग्स्ट आगे आपने बात करेंगेगी बातिये स्प्रदा आयो का है भाहरतिय कॉम्पीटिटा कमिशन इंडियं कॉम्पीटिटा कमिशन इसका अदेक्श बनाये ऐस्वकुमार गृत फ्रांस का सरीच नागरिक समान कि भारतिये वो दिया गया तो फ्रांस का दूसरों चनागरिक समान है वो दिया गया जुहारलाल स्री इनको इनको दिया गया क्योंकि इन्होंने भारत के इंदर फ्रांसी सिभासा का काफी परचार परसार किया और काफी उसको शेरक्षन दिया इसलिए इनको ये प्रुशकार दिया गया ह इसकी थीम क्या थी? इसकी थीम थी विज्ञान एक मानव अधिकार ये शांती के लिए बनाया गया था विश्व विज्ञान दिवस और इसकी थीम थी विज्ञान एक मानव अधिकार है Next नो नौमबर को लालन सारंग का निदन हो गया वो किस चेतर से जूड़ी थी तो वो जूड़ी थी फिलम चेतर से अभिनेत्री थी मराठी अभिनेत्री थी लालन सारंग तो इनका ध्यान में रखना मिस ग्रेंड इंटरनेशनल 2018 का आयोजन कहां पर हुआ तो मिस ग्रेंड इंटरनेशनल 2018 का आयोजन यंगून यंगून म्यामार में है ठीक है यंगून शेयर है म्यामार में यहां पर हुआ और इसकी वीजेता रही थी कलारा सासो कलारा सासो प्रागवे की थी जो मिस 2018 ये एक्टूबर में हुआ था ये competition तो इस दुरान ये प्राग में की हैं ये धान मेरत नाव उपवी जेता मिनाक्षी चोधरी है जो भारत से यह रणर अरप रही थी उपवी जेता मिनाक्षी चोधरी क्या आप कमेंट करके बता सकते हैं म्यामार की राजधानी क्या है म्या प्राग कुमार मिश्रा मादव सिंग भगेल इत्तुजी भावदाशन नम्भू थीरी क्या आप कमेंट करके बता सकते हैं धन्मंत्री दीवस किसकी याद में मनाया जाता है या आपको कमेंट में बताना है तो फ्रेंट्स यह था अपना करेंट अफेस का वीडियो वीडिय अगर और कोई आपके उर्चे सुझाओ है तो वह आप कमेंट में बताइए कि वीडियो में यह इंप्रूमेंट किया जाए शाथ शाथ आप वीडियो को जदा से ज़्यादा सेर करें लाइक करें और कमेंट करें ठीक है और साथ शाथ मैं आपको बता दूगी जो हिमाशल करेंट के लिए वेट कर रहे हैं उनके लिए थोड़ा सा मैं कहूंगा कि दो दिन आप और वेट कीजिए मैं एक्टूबर के डाल देता हूं कम्प्लीट और नौवंबर के वीड़ालने कोशिश करूँगा